अजिन वश्का रादे रादे हिदर महादेव मैं आपका आचार देव आज इत्तम नवीन बिंदू पे आप से मैं बात करने वाला हूँ अजिन स्ब्सक्ति बिंदू देखि हमारे यहां अपना भविष्जानने के हजारों है अब किसको क्या पता है जैसे आपके राजधानी तक पहुंचने के लिए सईकुण हाइवे आप राजधानी पहुंच सकते हैं ग्राम की पगडंडी से भी आप हाईवे तक पहुंच सकते हैं वहां से दिल्ले तका सफ़र कर सकते हैं उसी तरह छोटे-छोटे बिंदू हैं भविस जानने के लिए इसलिए मैं कहता हूं जोतिस से सरल इस दुनिया में सिर्फ जोतिस ही है आप सकता है उसको जानने की समझन यूट्ब्प पे मिले उस पंक्ति को देखके मैंने विस्तार दिया दाइने मासा सुह की यह आसा नायओ सर्की यासा बाएक मासा का मिर्वाशा पुरुस दाही ने इस्त्री्समा 95 करता पूरा काम 500 पुराण मश्चापुरान के अम्सार है आप मस्यत जा सकते हैं कि आपक करते हैं आपने सिर्च तो सिर के उपरी भाग पर आगर आपके मस्सा है तो बेपुल धन की प्राप्ती होगी क्या होगा बेपुल धन की प्राप्ति अब आप पूझ लिजी आप अपने आसपास नजर दवडाईए यह मस्सा पुरान सुनने के बार आप नजर दोड़ा के देखिएगा आपके अगल वगल कितने लोगों पर सटिक बढ़ता है यह सत्त प्रत्स सटिक बढ़ता है हमारे यहां जो इस तरह के लोगोगती हैं कहावते हैं उसके अंदर बहुत सार तक्तु छुपा हुआ है अब इसको अंग्रेजी में बुक आ जाती तो हम लोग जो है इसको जो पड़े लिखे लोग हैं वह बहुत लाइक करते क्योंकि अगर कोई चीज लोकोगती में है संस्कित में हिंदी में तो मैं लगता रही है तो सिर के उपर ही भाग पर है तो बिपुल धन की प्राप्ति होगी सास्त्रकारों का ऐसा कहना है सिर के पिछल बलाट पर अगर है तो धन आगवन का प्राप्ति है मने आपके पैदा होने के पस्चात ही जैसे आप पैदा होंगे वैसे आपके घर में धन का आना सुरू हो जाएगा धना सुरू हो जाएगा आपके उत्परन होने के बाद मस्तक पर अगर आपके है तो मान शमान के प्रा अच्छी बात नहीं है दुर्भाग्य का प्रतीक है स्वभाग्य का प्रतीक नहीं है भाओं के मद्ध अगर है मने दोनों भाओं के मद्ध तो सास्त कहते हैं कि ऐसा अब्यक्ति बहुत वाचाल होगा और वास्तों में या दुष्टात्मा होगा राहुर का प्रतीक होगा लेकिन ऐसे लोगों को दुश्टात्मा तो होगा लेकिन ऐसे लोगों के बीच बहुत मिलेगा प्रिय आपके अगर आपके पलकों पे है आपके आपके पलकों पे है तो प्रिया दर्शन का सुख मने जिनको आप इस नहीं करते हैं जिनको प्रेम करते हैं उनको देखने का सुख नंतर मिनता रहे हैं मतलब उनसे दूरी नहीं होगी तो आप सवभागे सालिय हैं कि अपने परिवार अपन भौव और ललाट यह जो तीन जगार के मस्षे हैं सासका ऐसे कहते हैं कि अगर आंके के मद्ध में है बने दोनु आंकों के मद्ध में है ललाट पर है आपके और तन्पटी पर है तो ऐसा अव्यक्ति एक समय के पंचाथ जीवन में सर्वस्त्याग करके सन्यास-धारण कर ले तो नवीन, वस्त्रों की प्राप्ति, मान सम्मान की प्राप्ति, नाक आपकी बची रहेगी, प्रतिष्ठा रहेगी, नाक वाले रहेंगे आप, अगर आपके गाल पे है, ठीक है ना, गाल पे है तो पुत्र की प्राप्ति होती है, मनें पुत्र का सुख, पुत्र प्राप्त तो उत्तम भोजन लेकिन पीपासा रह जाती है, पीपासा कुछ जीवन ऐसे को रह जाता है। भोजन भटतलों लेकिन कुछ अधूरापसा रहता है। अगर आपके मस्वा कान पर हैं, तो आध्यात्मिक ज्यान की प्राप्ती होगी अपको जीवन में। गूर तक तो आपके अंदर सहज रूप से आ जाएंगे, कोई बिक्तियसा मिलेगा, जो गूर तक्तों का दर्शन आपको करा देगा, मानि अश्टम भाव आपका जागरित हो जाएगा, और अगर आप इस्तरे जातिका हैं, तो आपको आभोशनों की प्राप्ति होगी ज्यान की साथ साथ, आपके कंट पर हैं, गले में हैं, तो आप इस्तरे जातिका हैं, तो इस्तर आप उश्र पहनने का सुख मिलेगा आपको, और उत्तम भोजन, भोजन आपको अच्छा मिलेगा, आपके सब्दों से लोग मोहित हो सकते हैं, नाग पर है, तो नाग पर हमने पहले इस तरह की चिज़े होती है तो शुरण विलास मैंने सोने के आपो इसनिक त्यारिया आपको मिलते रहेंगे पेठ पर है तो सेज उड़ासा मतलब विस्तर बंगते रहेंगे एक जगा विस्तर नहीं रहेगा आज यहां तो कल वहां टीडी आपको जाना पड़ेगा पेठ के मासा अन निरासा अगर पेठ पे आपके है उधर पे है तो अन आपको कम मिलेंगे भरपेट मात्रा में भोजन नहीं मिलेगा मतलब जीवन आपका कश्ट युक्त होगा आए के सुरूत बंद हो जाएंगे मतलब दुटिएस और एकादसेस आपकी कुंडली में परिशाने में हैं यह मस्सा आपको बता देगा भीना कुंडली देखे अगर आपने देख लिया क किसी के तो आप जान लेगे कि उसके दुटिएस और एकादसेस दोनों पीडित हैं या दोनों च्री आट बारा में बैठे हैं इसलिए बिक्तिकों जीवन में इस तरह किसीजों की चीज़ों से दो चार होना पड़ेगा तो कुंडली खोल के आपके सामने मस्सा रख दे रह बच्चे बूखे मर रहें तो बच्चे बूखे न मरें बर रिप्ण रहें गरीबी रहेएगे आर्ति गुरूप से अपरिशान के माच साथ भोग बिलासा अगर आपके जंगे पे हैं जंगा क्या होता है भोग का पतिक हैं अ इस आप महारतकाल में जाएं तो जंगा ठोब कि कहता है, यह बैटो यहाँ पर, जंगा है भोग भिलास का निदीन है, तो जान के मासा भोग भिलासा और गाल के मासा और गाल के मासा सोन विलासा पीट के मासा सेज उडासा पेट के मासा पहुत इंपोर्डन पंक्ती है तो मस्सा पुरान के अंतर रगत ये सारी सिज़ें आपको बदाई गई कैसा लगा वीडियो और हमें लगता है कि नमींतम वीडियो होगा नए जानकारी होगी हमारे चैनल का नाम है जोतिस मंजरी मंजरी तो सारी जो मात्रपूर्ण चीज़ें इस चैनल पर आपको मिलेंगी तो आशा करता हूं कि आप वीडियो को लाइक करेंगे दूसरों के जानकारी क्लेसर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे हमारी तरब से आपके लिए रादे